सो जय हिंद साथियों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने परिवार Chhota Trader में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम हर रोज की तरह आज भी Nifty 50 एंड bank Nifty की कंप्लीट डिटेल में टेक्निकल एनालिसिस करेंगे। देन उसके बाद में हम सेंसेक्स की एक एक्सपायरी एनालिसिस वीडियो लाएंगे जो कि इस वीडियो के बाद में आपको ठीक तीस मिनट के बाद मिलने वाली है। तो वो भी वीडियोज़ अगर दे, देखना है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, अगर पुराने हैं तो कमेंट करके ये भी मुझे बताइएगा वीडियोज़ कैसी लगी। और जो मैंने कल आपको एनालिसिस वीडियो प्रोवाइड कराए थे निफ्टी फिफ्टी में, यहाँ पे देख सकते हैं प्रॉफिट किया कि नहीं किया, कैसे किया, क्या किया, कुछ हाल हवाल कुछ अपडेट किया करो मेरे भाई। आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में सिर्फ यही पूछते हो live कब आएंगे, तो मेरे दोस्त live आऊँगा, अभी थोड़ा सा टाइम लगेगा, करीब बीस पच्चीस दिन या फिर ये मंथ भी गुजर सकता है, क्योंकि मैंने बताया ना कि कई सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ रहा है इस टाइम। लेकिन हाँ, मैं आप सभी के साथ हूँ, अगर चैनल है, मैं हूँ, जीवित हूँ, तो फिर live रहूँगा आप सभी के साथ। आप सभी का प्यार पाने के लिए ऐसे ही प्यार आशीर्वाद बनाए रहें। मेरा आ, ये आप सभी के साथ मैं प्रॉमिस करता हूं कि ऐसे ही बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में चीज़ें आप सभी को प्रोवाइड कराता रहूंगा। अब यहाँ पे देखिए, मैंने एक सेलिंग जोन बताया हुआ था 19,370 का, 19,317 का मैंने प्रॉपर तरीके से ये रेड लाइन भी मार्क किया हुआ था कि मैंने अगर मार्केट इसके नीचे आती है तो फिर मार्केट डाउन साइड में जाएगी निफ्टी फिफ्टी, मैंने क्लियर बताया हुआ था। अब कल क्या हो सकता है फ्राइडे में, अगर आपने फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में अगर निफ्टी फिफ्टी या फिर बैंक निफ्टी के व्यूज आना चाहते हैं तो प्लीज़ वीडियो को डिटेल में देखिएगा बिना स्किप किए हुए। उससे पहले जो नए व्यूअर्स हैं हमारे साथ, उनको मैं बता देना चाहता हूं कि मेरी सारी सर्विसेज बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, किसी भी प्रकार का कोई पैसा नहीं लेता हूं, ना तो मेरा पेड प्रीमियम टेलीग्राम चैनल है और ना ही कोई पेड व्हाट्सएप ग्रुप है। सारी चीज़ें यहाँ पे आपको फ्री में अवेलेबल कराई जाती हैं। तो प्लीज़ मेरे नाम से अगर आपसे कोई पैसे मांगे तो पैसे मत दीजिएगा, क्योंकि मेरे नाम से बहुत सारे फेक ग्रुप भी चल रहे हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल की लिंक मिलेगी, उस लिंक पे अगर क्लिक करके आप ज्वाइन होते हैं तो मेरे दोस्त ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करेंगे, अदरवाइज सर्च करके जाएंगे तो सर्च करके जाएंगे तो बहुत सारे फेक चैनल ज्वाइन कर लेंगे आप, तो वहां से आप सभी को लुभावने ऑफर्स दे दिए जा सकते हैं। तो इसलिए प्लीज़ फेक चैनल मत ज्वाइन कीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में विजिट कीजिएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, या फिर कोई डाउट होता है तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कीजिएगा, विद इन आवर्स हम आपसे के कमेंट का रिप्लाई करते हैं। हम आपके कमेंट्स खुद देखते हैं, लाइक करते हैं, जो रिप्लाई देने वाला होता है वैलिड अगर कमेंट होता है तो मैं उसका रिप्लाई भी देता हूं। चलिए बात हो गई, अब बात कर लेते हैं कि कल क्या हो सकता है। चलिए यहाँ पे 19,370 का मैंने एक सेलिंग लेवल बताया हुआ था कि इसके नीचे मार्केट रहती है तो मुझे दो इंपॉर्टेंट लेवल देखने को मिल सकते हैं, 19,280 का, देन उसके बाद में अगर इसको भी ब्रेकडाउन देती है तो फिर 19,230 का। इस प्रकार से आपने देखा कि यहाँ पे मार्केट इसके नीचे आई है, इसके ऊपर ओपनिंग तो कराई है लेकिन उसके बाद इसके नीचे आ गई है। मैंने बताया है आप सभी को कई बार कि 15 से 20 मिनट मार्केट सस्टेन करे। आप कुछ लोग के जितने भी डाउट्स हैं सारे डाउट्स हम सॉल्व करते हुए चलेंगे, क्योंकि मेरा दायित्व तो बनता है कि अगर आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं, हम पे इतना ट्रस्ट करते हैं, तो हम आपके सारे डाउट्स क्लियर भी करें। हम यहाँ पे live आकर भी डाउट सॉल्व किया करते हैं, आगे भी आएंगे। इस समय कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स चल रही हैं, मैंने आपको बताया हुआ है, तो इसलिए live नहीं आ पा रहा हूँ, लेकिन मैं live आया करता हूँ इस चैनल के माध्यम से। चलिए।
यहाँ पे ये सेलिंग लेवल था, ठीक है। मार्केट यहाँ पे ओपनिंग कराती है, पहली कैंडल दूसरी कैंडल, पाँच मिनट का टाइम फ्रेम लगा हुआ है, चूंकि live मार्केट में जब हम ट्रेड करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे ही करते हैं। आ, आपको स्ट्राइक प्राइस कौन सा सिलेक्ट करनी है या फिर टाइम फ्रेम कौन सा रखना है, ये सारी चीज़ें देखनी है तो आपको वीडियो मिल जाएगी एंड स्क्रीन में या फिर आई बटन पे कहीं ना कहीं तमाम सारी लर्निंग वीडियोज मिल जाएंगी। मेरे दोस्त अगर नए हैं चैनल पर पहली बार आए हैं तो बहुत सारी वैल्यूएबल वैल्यूएबल चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है, ऐसे ही नहीं है। तो अगर हम यहाँ पे देखिए एंट्री करते हैं तो बहुत सारे लोग कहेंगे सर यहाँ पे मार्केट ऊपर चली गई है, मेरा ये वो दुनियादारी। तो भैया स्टॉप लॉस भी <laughs> तो कोई एक चीज़ होती है। स्टॉप लॉस यहाँ पे मैंने क्या बताया आपसे, क्योंकि निफ्टी फिफ्टी में बीस पॉइंट का कम से कम स्टॉप लॉस लेना ही लेना है, फिर निफ्टी में आपको तीस पॉइंट का स्टॉप लॉस लेना ही लेना है, इंडेक्स में bank निफ्टी में चालीस पॉइंट का स्टॉप लॉस लेना ही लेना है, इंडेक्स की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर इंडेक्स की बात हम कर रहे हैं तो अगर हम यहाँ पे सेल का एक यहाँ पे लगाते हैं टूल शॉर्ट पोजिशन का, अगर हमने यहाँ पे एंट्री कर ली, चलिए मार्केट यहाँ से नीचे की तरफ आई ऐसे और उसके बाद फिर से ऊपर गई, हमने यहाँ पे सेल कर दिया, ठीक है, हमने यहाँ पे सेल कर दिया, तो हमें स्टॉप लॉस भी तो लगाना है, ऐसा ऐसा तो है नहीं कि स्टॉप लॉस नहीं लगाएंगे। तो अगर तीन सौ सत्तर पे हम एंट्री कर रहे हैं nineteen thousand three hundred seventy पे, ये देखिए nineteen thousand three hundred seventy के आसपास में अगर हम एंट्री कर रहे हैं तो बीस पॉइंट का स्टॉप लॉस लेंगे तो क्या ले, लेंगे, nineteen thousand three hundred ninety का लेंगे। और मैं बताता हूँ कैंडल क्लोज करे तो, और यहाँ पे तो टच भी नहीं किया है, देखिए nineteen thousand three hundred ninety का टारगेट टच भी नहीं किया है, और उसके बाद में टारगेट आपको क्या मिला है, टारगेट आपको देखने को मिला है, देखिए यहाँ पे, हाँ हो सकता है थोड़ा सा लेट मिला है लेकिन टारगेट एकदम फुल मिला है यहाँ पे। देखिए कितना अच्छा रिस्क रिवार्ड रेशियो यहाँ पे आप खुद देख सकते हैं, रिस्क रिवार्ड रेशियो 3.93 का रिस्क रिवार्ड रेशियो है। टोटल प्रॉफिट यहाँ पे पचासी पॉइंट के अप्रॉक्स में मिल रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपको 80-90 पॉइंट्स अगर मिल जा रहे हैं, पचास पॉइंट ही मान के चलो अगर निफ्टी फिफ्टी में कैप्चर कर ले रहे हैं तो मेरे दोस्त इतना कम नहीं है। और उसके बाद भी यहाँ पे क्लोजिंग करी है, क्लोजिंग करी है, उसके बाद मार्केट तुरंत घूम गई है। देखिए पांच पंद्रह मिनट सस्टेन करने का तो वेट करेंगे ही करेंगे। यहाँ पे देखिए मार्केट पांच मिनट के कैंडल पे अगर आप एंटर कर जाते हैं तो आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे हिट हो जाता है, लेकिन मैंने बताया कि लेवल के पंद्रह मिनट के नीचे सस्टेन करना चाहिए या ऊपर सस्टेन करना चाहिए। नीचे आती है, ऊपर जाती है, फिर से नीचे की तरफ आती है और उसके बाद फिर से आप देखते हैं कि इसी लेवल में सिमट के रह जाती है। तो ये होती है एक्यूरेसी। देखिए अब आप में से बहुत सारे लोग कहते हैं कि अरे आप अपना प्रचार प्रसार बहुत करते हैं, तो भैया <laughs> हम अपना प्रचार नहीं करेंगे तो कौन जाएगा, आप लोग नहीं करेंगे तो कौन जाएगा करने। मैं ऐड तो चलवा के चैनल का प्रमोशन करता नहीं हूँ, आप ही मेरे लिए स्टार हैं, आप ही मेरे लिए भगवान हैं, आप ही मेरे लिए मित्र हैं, आप ही मेरे लिए सखा हैं। तो चाहे आप आ, मैं यहाँ पे आप सभी को भाई बंधु मानता हूँ, सखा मानता हूँ, तो आप सभी का भी दायित्व तो बनता है मेरे यार कि थोड़ा सा कोऑपरेट करो। लाइक तो कर ही देते हो आपसे लोग, बहुत सारे लोग लाइक कर देते हैं वीडियो स्टार्ट होने से पहले ही, तो उन्हें तहे दिल से शुक्रिया। अगर नहीं करते हो तो अब से आप स्टार्ट करना शुरू कर दीजिए, लाइक करना, वीडियो, वीडियो को शेयर करना। चलिए अब कल के बारे में बात कर लेते हैं। कल के बारे में बात करने के लिए देखिए यहाँ पे जो हमने लेवल बताया हुआ था, सबसे पहले टाइम फ्रेम कर लेते हैं। पंद्रह मिनट कर चुकी है एनालिसिस, पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे बेस्ट रहती है, ठीक है।
ये लेवल मार्केट ऊपर की तरफ गई है, 15 मिनट की टाइम फ्रेम एक लेवल में रह गई है, एक लेवल में रह गई है। अब बात करने वाले हैं, देखिए यहाँ पे ज़्यादा चेंजेस आपको देखने को नहीं मिलेंगे, बट यहाँ पे क्या मिलेगा, यहाँ पे थोड़ा सा हम इंप्रूव करेंगे। कौन सा लेवल इंप्रूव करेंगे, यहाँ से फिर रिट्रेसमेंट का टूल लेंगे और इस लेवल पे लगाएंगे, और ये वाला जो लेवल है इसको हम करेंगे यहाँ पे 400 के आसपास में, और एक जोन हम बनाएंगे, कौन सा एक जोन हम बनाएंगे 38% का। ओके, इसको हम कर देंगे इसके नीचे ऐसा, आज का जो डेलो है। अब हमारा लेवल यहाँ पे देखिए बैकएंड में ऐसा नहीं है कि मैं यहाँ पे ऐसे ही लेवल खींच देता हूँ फिर रिट्रेसमेंट लगा के वो दुनियादारी। बैकएंड में जाके मेरी तमाम सारी डीप एनालिसिस होती है। अब देखिए ये जो लेवल लगाया 19,310 के आसपास में, ठीक है, तो यहाँ पे 38% का तो लेवल है ही है, ठीक है, रिट्रेसमेंट लेवल जो फिर रिट्रेसमेंट लेवल है। और यहाँ पे मुझे एक लेवल भी देखने को मिला, देखिए यहाँ से रेजिस्टेंस ले रहा है नीचे से और ऊपर से सपोर्ट ले रहा है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट लेवल है। यहीं से मार्केट ऊपर की तरफ गई है तो इसको हम इग्नोर नहीं कर सकते हैं। तो ये 19,310 का लेवल आप सभी लोग नोट कर लीजिएगा या फिर चार्ट पे ड्रॉ कर लीजिएगा। मार्केट अगर इसके नीचे ओपनिंग कराती है, 19,310 के नीचे रहती है, ओपनिंग कराती है, तो मार्केट का एक जो लेवल होगा जो आज का डे लो है 19,225 के आसपास में, इस रेंज में मार्केट जो है मूवमेंट कर सकती है अच्छा खासा, जैसा कि बैकएंड में आपने देखा भी है कि इसी लेवल के आसपास में मार्केट ट्रेड करी है। तो अगर इसमें ट्रेड करना चाहते हैं तो स्कैल्पिंग या फिर इस लेवल के अंतर्गत जैसे रेजिस्टेंस पे हम सेल करते हैं स्टॉप लॉस के साथ और सपोर्ट पे बाइंग करते हैं, इस तरह से हम कर सकते हैं। और लेवल नोट कर लीजिए और लिख भी लीजिए 19,225 से लेकर के 19,310 का ये मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल हो जाता है कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए, फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन के लिए। एक इंपॉर्टेंट सूचना, अगर मार्केट गैप डाउन कर जाती है और मार्केट 19,225 के नीचे आती है तो फिर अभी ये लेवल सक्रिय रहेगा 19,160 का, ये लेवल सक्रिय रहेगा। इसके नीचे जाती है तो फिर हम अगेन 19,000 के लेवल के लिए बैठ सकते हैं, लेकिन 50-50 पॉइंट के टारगेट के लिए हम बैठेंगे। अगर 19,160 के नीचे जाती है और हम पुट साइड में एंटर करते हैं तो हमारा 20 पॉइंट का स्टॉप लॉस रहेगा और हमारा जो टारगेट रहेगा फर्स्ट टारगेट 60 पॉइंट का, यानी 19,100 का, 19,100 का, और इसके बाद में फिर 19,050 का, देन इसके बाद में 19,000। इस तरह से हम नीचे की साइड में बैठ सकते हैं। कब? जब 19,160 के नीचे आती है तो। अदरवाइज पहली चीज तो है इसी लेवल में मूव कर सकती है मैक्सिमम चांसेस, क्योंकि हम ऑप्शन बायर हैं, जिस लेवल में मुझे जहां पे मार्केट दिखेगी उसी लेवल में एंट्री करेंगे। ऐसा नहीं है कि हम एक साइड में बैठ गए तो फिर हम उसी साइड में मार्केट चलाते रहेंगे और हमारा हमारा प्रीमियम जो है जीरो हो जाए, ऐसा नहीं करने वाला, ठीक है। ऐसा ही करने वालों के प्रीमियम जीरो हो जाते हैं और काफी सारे लॉसेज हो जाते हैं। देखिए अगर 19,310 के ऊपर सस्टेन करती है मार्केट तो फिर ऊपर भी जा सकती है। ऊपर कहां तक जा सकती है? 400 का विजिट कर सकती है, 400 तक, 19,400 के आसपास का लेवल, ये भी एक इंपॉर्टेंट लेवल है, नोट कर लीजिएगा। तो एक ये लेवल, एक तो ये लेवल और दूसरा जो ये लेवल है, ये दो इंपॉर्टेंट लेवल है। मार्केट अगर नीचे जाती है तो मैंने बताया आपको कैसे कहाँ तक जाएगी। मार्केट बुलिश तभी होगी, मैं फिर से कह रहा हूँ कि अगर 19,400 के ऊपर जाती है तो हम थोड़ा सा यहाँ पे सावधान रहेंगे। मार्केट फ्लैट रह सकती है 50 पॉइंट में भी और इसके ऊपर भी जाएगी तो 50 पॉइंट में। जब तक मार्केट 19,500 के लेवल के ऊपर सस्टेन नहीं करती है तब तक मार्केट बियरिश ही रहेगी, ये मैं फिर से कह रहा हूँ, ठीक है। ये हो गई निफ्टी फिफ्टी की बात। अब एक नज़र में हम बैंक निफ्टी की तरफ भी देख लेते हैं। कोई चीज़ ना समझ में आए तो मेरे दोस्त पूछ लीजिएगा, आप सभी का भाई आपके लिए ही बैठा हुआ है। देखिए बैंक निफ्टी में भी यहाँ पे गिरावट मैंने बताया था कि कर सकती है तो गिरावट करी है यहाँ पे, और आप देखने को भी आप सभी को मिल सकता है कि अच्छी खासी गिरावट भी करी हुई है, ठीक है। ये ट्रेंड लाइन ब्रेकडाउन हुई। ट्रेंड लाइन ब्रेकडाउन होने के बाद में 44,250 के बाद में मैंने आपको क्या बताया था कि 44,150 का लेवल मिल सकता है, 150 का लेवल मिल सकता है, देन उसके बाद में फिर 44,000 का लेवल मिल सकता है। इस तरह से मैंने आपको बताया था। तो भैया 250 पॉइंट्स यहाँ पे मूवमेंट एक साइड में देखने को मिल रहा है। 44,250 के नीचे अगर हम आते हैं तो 44,000 का लेवल मिल रहा है। इस, इसमें भी 250 पॉइंट्स कम नहीं होते हैं। 250 पॉइंट इंडेक्स के मतलब अगर 100 पॉइंट्स भी अगर प्रीमियम के बढ़ गए तो ए, एक लॉट पे 1500 का प्रॉफिट हो जाता है बड़े आराम से, ठीक है। तो इस तरीके से भैया अगर देखा जाए तो बहुत पॉजिटिव चीज़ें निकलेंगी। अगर आ, कमी निकाला जाए तो कमी तो भैया चांद में भी कहते हैं कि दाग होता है, है ना। तो छोटी-छोटी कमियों को देखने वाले लोग बड़ी-बड़ी मूल्यवान चीज़ें भूल जाया करते हैं। तो मेरे दोस्त पहले ऑब्जर्व कीजिए, सीखिए, देखिए, जानिए, उसके बाद में मैं देखिए ट्रेडिंग करने के लिए नहीं कहता हूँ कि आप ट्रेडिंग कीजिए मेरे लेवल से, नहीं, मैं लर्निंग वीडियोस प्रोवाइड कराता हूँ। सेबी की गाइडलाइंस के मुताबिक मैंने आप सभी को डिस्क्लेमर दिया हुआ है, सबसे पहले वो भी रीड कर लीजिएगा, नीचे भी चल रहा होगा वो भी रीड कर लीजिएगा। उसके बाद भी मैं बता दे रहा हूँ कि शेयर मार्केट जोखिम के अधीन इसमें आपका पैसा जा सकता है। ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ लर्निंग पर्पज के लिए ही लीजिएगा, ठीक है। अब चलिए देख लेते हैं बैंक निफ्टी में कल क्या हो सकता है। इसके लिए हम यहाँ पे सारे सारे सबसे पहले लेवल रिमूव करते हैं और उसके बाद देखते हैं कि यहाँ पे एक विशेष तौर पे मुझे कैंडल देखने को मिली है और वो 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे ये मिली है, जिसकी स्ट्रेटजी वीडियो भी मैंने बनाई हुई है, ठीक है। यहाँ पे आपको सपोर्ट देखने को मिला है। सपोर्ट अगर मार्केट इसके नीचे है तो ये रेजिस्टेंस लेवल का काम करती है, तो इसको हम इग्नोर नहीं कर सकते हैं। ये लेवल है 44,400 का, इस पे हम एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रा करके इस लेवल को मार्क कर लेते हैं। अपर साइड में अगर मार्केट जाएगी तो इस लेवल को क्रॉस करना वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो 44,400 का ये लेवल मार्क कर लेते हैं। अब देखिए, अब देखिए मार्केट यहाँ से 12 बजे के बाद से, और 12 बजे के बाद से क्या है, अधिकतम टाइम जो है एक ये लेवल, उसके बाद एक ये लेवल, इस लेवल में मार्केट रही है और यहाँ पे डबल बॉटम भी कह सकते हैं, कंडीशन कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन एंट्री कब करेंगे डबल बॉटम के बेस पे, जब ये नेक लाइन ब्रेक होगी तो। तो ये जो रेजिस्टेंस है इसको चाहे नेक लाइन मान लें, चाहे हमारा रेजिस्टेंस मान ले, और इसको चाहे डबल बॉटम मान ले या फिर हमारा सपोर्ट मान ले, सिंपल सी चीज है। या फिर इस रेंज में हम ये कह सकते हैं कि मार्केट जो है रेंज बाउंड, रेंज बाउंड भी रह सकती है, ठीक है। ये मैं अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग आप सभी को बता रहा हूँ। तो ये अगर रेंज बाउंड रहेगी तो 44,100 वन हंड्रेड ट्वेंटी से लेकर के और आज का जो डे लो के आसपास में है, और इसको थोड़ा सा और नीचे लेते हैं आठ सौ आठ सौ पचासी के आसपास, अस्सी पचासी के आसपास में, ठीक है। ये लेवल आपको देखने को मिल सकता है। हम यहाँ पे सीधा लगा देते हैं हॉरिजॉन्टल रे 120 और इसके बाद 800, इसको कर देते हैं डिलीट इस तरीके से। अब आपको ये चीज समझ में आ गई कि अगर इस बीच में मार्केट ओपन होती है तो हम 43,880 से लेकर के 44,125 या फिर 20 की रेंज बना सकते हैं इस तरह से, ठीक है। ये लेवल नोट कर लीजिएगा। मार्केट जब इसके ऊपर जाएगी तो हम मैक्सिमम ये मान सकते हैं कि 44,400 तक जा सकती है, लेकिन हम अगर इसके ऊपर एंटर करते हैं तो 100-100 पॉइंट्स के टारगेट लेके एंटर करेंगे। ऐसा नहीं कि मैं 400 पॉइंट के लिए बैठ जाऊंगा। 400 पॉइंट के लिए अगर बैठेंगे तो फिर आपको कम से कम 100 पॉइंट का स्टॉप लॉस भी लेना होगा। अगर आप 100 पॉइंट का स्टॉप लॉस नहीं लेते हैं तो फिर 400 पॉइंट का टारगेट भी नहीं ले पाएंगे। तो मैं कहता हूं कि अगर आप बिगिनर हैं, स्टार्टिंग है, स्टार्टअप है, अगर धीरे धीरे जब आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा तभी आप कुछ कुछ कर पाएंगे। तो इसीलिए स्टॉप लॉस छोटा लीजिए 40 से 50 पॉइंट का और टारगेट लीजिए 100 पॉइंट का। तो यहाँ पे आपको वन इस टू टू का रेशियो आराम से मिल जाता है, ठीक है। और 100-100 पॉइंट के टारगेट के साथ अगर आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस करना जानते हैं तो अच्छे खासा आप मोमेंट कैच कर सकते हैं। तो हमारे कहने का मतलब है 44,120 के ऊपर अगर मार्केट जाती है तो 44,250 और उसके बाद 44,400 का ये टारगेट ले सकते हैं। इसके ऊपर जाएगी तो रेंज बाउंड रहेगी, कहाँ तक रहेगी, 44,550, या फिर इसे लेवल मान लें या फिर इस एरिया को रेंज बाउंड मान लें, ठीक है। क्योंकि बैकएंड का डेटा मुझे बता रहा है कि इस रेंज में जो है मार्केट सस्टेन रही है, तो 44,400 के ऊपर फिर 44,550 का ही लेवल मिलेगा। बात कर लेते हैं अगर गिरावट स्टार्ट हुई, अगर मार्केट आज के डे लो को ब्रेक करती है तो फिर मुझे कौन से लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। मैंने कल भी बताया था और आज फिर से बता रहा हूं कि मार्केट अगर 43,880 के लेवल को नीचे की साइड में ब्रेक करती है तो आपको 530 का लेवल अगेन यहाँ पे आपको देखने को मिल सकता है। लेकिन एक साइड में 530 का लेवल के लिए हम नहीं बैठेंगे। क्यों नहीं बैठेंगे? क्योंकि बीच में मुझे और भी सपोर्ट देखने को मिल रहे हैं और वो कौन से सपोर्ट्स लेवल हैं, 750 और 650 के दो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल हैं। और ये मैं यहाँ पे ड्रा किए दे रहा हूँ कुछ इस तरह से, 750 और नीचे की साइड में 650, ठीक है, उसके बाद 300। इस तरीके से हम डाउन साइड में बैठ सकते हैं। मतलब 43,880 के नीचे अगर आती है तो मुझे ये तीन इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल देखने को मिलेंगे, 43,750 का, इसके नीचे 43,630 का और इसके नीचे 43,530 का। इस तरह से पहला, दूसरा, तीसरा, ये हमारे चाहे टारगेट मान लेते हैं या फिर सपोर्ट मान ले मान लेते हैं। इस चीज़ को नोट कर लीजिएगा और अपनी डायरी में नोट कर लीजिएगा या फिर चार्ट पे अपने लगा लीजिएगा। चलिए कल देखते हैं कैसा क्या होता है। अभी सेंसेक्स की अगर एक्सपायरी वीडियो देखना चाहते हैं तो 20-30 मिनट के बाद वो भी अपलोड की जाएगी।
देख लीजिएगा जैसा भी होगा। आप सभी लोग सिर्फ ऑब्जर्व कीजिएगा। मैं फिर से कह रहा हूँ कि सिर्फ और सिर्फ लर्निंग पर्पज़ के लिए वीडियोज़ मैं आप सभी को प्रोवाइड कराता हूँ। वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, अगर कोई डाउट है तो कमेंट कीजिएगा, कोई सजेशन है फिर भी कमेंट कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, take care, bye bye all of you.